हेलो क्यूटीज आज हम बात करने वाले हैं सी यू अगेन के एपिसोड टू की एपिसोड के स्टार्टिंग होती है जैसे ही यांग किन्यू मैंग चैंग में जाता है वो दुखी हो जाता है कि आज इसकी हालत क्या हो गई तब जनाइन उसको आके बताती है कि एक बुक के अं इंकी शूटिंग करते हुए वो सेट से गायब हो गया था और आज तक किसी को नहीं पता कि वो जिन्दा है या मर गया इस अब देखने के बाद वो बड़ा उदास्ता हो जाता है जनाइन उससे कहती है कि चलो एक लिसमें कुछ तो पता चला अपने बारे में सियां की नियू को लगा था कि जनाइन ने उसको मारा है मगर अब ये क्लियर हो गया था कि जनाइन ने उसको नहीं मारा है उसका कुछ इससे भी रिलेशन नहीं है तो वो उससे कह रहे था है कि पहले मैंने तुमें गलत समझा पर तुमने मेरी काफी हेल्प की तो थैंकी औ बढ़ करती है कि और किनियो यूट अपने घर आया होता है और जब वहाँ पर बड़ी बंचूरा जुकी दो बड़ा प्रीशान हो जाता है जिन्यू को अगर लिए घर भी तो शायद अब तक तो तुम्हारा गर नहीं राट तो किसी और और का Χी हो गया है तब यह वहां पर नियू फोन करने लगता है गाओं मैंशन में मगर कोई नंबर ऐसा लगता है N analyt उससे कहती है इस नाम का तो इस नाम का तो बैता और आसे ऐसी इन्सान को कि तुम यहाँ पर कैसे आ गए तो देखनी शुरू करते हैं ब्लैक होल की ट्योरी जनाइन यह कह रही थी कि उस दन ब्लैक होल की वजह से तुम इधर से उधर ट्रांसफर हो गए दो रियालिटी एक साथ ओवरलैप कर गई और तुमने टाइम ट्रेवल कर लिया किन्यू को य किन्यू कहता है कि अगर मैं आतो यहाँ पर अब मैं जाओंगा कैसी मुझे वापस जाना है जनाइन कहती है उसके लिए तुम्हें वेट करना पड़ीगा वैसे ही अगर कुछ फिर से होता है तो तुम वापस जा पाओगे पर दिखाता है जनाइन किन्यू से फ्रेशिन हैंगी तो सोचने लगती है वाओ मेरा आइडल अभी भी बहुत महंगा है उसकी बहुत जदा वैल्यू है वह अपने हीरो के लिए बहुत अच्छे से रूम सेट कर देती है और इतने वह अंदर ना रहा था तो से कंट्रोल नहीं हो रहा था तो वह कुछ ऐसी हरकते करे जा हैं मगर वो उसको समझा देती है कि नहीं यह आजकल का ट्रेंड है और इसमें तो मुझा अच्छे लग रहे हो फिर किन्यू जनायन से उसका प्रोफेशन पूशने लगता है अब जनायन उसको रियालिटी क्या बताती कि वह ऐसी चोटी मोटी डाइटर है जिसे लोग ऐसी पैसे देते रहते हैं दूसरों की वीडियोस पर कमेंट करने के लिए उसका कुछ आजकल फायदा नहीं हो रहा है वो आजकल कुछ प्रॉफिट नहीं कमा पा रही है तो उसको काफी सारे बहाले बता देती है कि मैं बहुत बड़ी आर्टिस्टिक क्रिएटर हूँ और काफ को जनाइन सोच रही थी कि एक दिन में टॉप स्क्रीन राइटर बनके रहूंगी और मैंने तो जियांग किन्यू को जंदा भी देखा है मुझसे बड़ा कौन होगा फिर उससे कंट्रोल नहीं हो रूम में जाके जियांग किन्यू के साथ एक फोटो क्लिक करने लगती है ग पता चलता है कि जो हुडी उसने पहन रखा है वो एक डिलिवरी मैन का है किन्यू घर पहुचके जनाइन से कहता है कि मुझे यहां के पैस स्टोर में लेके चलो मुझे कुछ कपड़े खरीदने है जनाइन उसको पैस स्टोर में किया वो उसको एक होलसेल मार्केट में ले जाती है वहां के कपड़े किन्यू को पसंदे नहीं आते क्योंकि जीन सारी फटी हुई थी वो कहता है मेरे टाइम में तो भीकारी भी ऐसे कपड़े नहीं पहनते थे फिर इसको एक जगा कोट दिख जाते और वो कोट पैंड पहन लेता है जो काफे पसंदारे होते हैं उन और मैं तुमारी अच्छी दोस्त हूँ तो इन कोइन्स को मैं रेख लेती हूँ और इसके बतले में इस कपड़ों के लिए प्राइस मैं ही पेकर दूँगे क्योंकि जनाइन को तो पता था इन कोइन्स की वैल्यू बहुत जादा है आज के टाइम में किन्यू वो देखकर बहुत सारी भीड जमा हो गई थी सबको वो कोट पसंदा रहे थे तो किन्यू वहां पर उन कोट के बार में बताने लग जाता है जिससे भीड और इखटी हो जाती है और वो सब कपड़े खरीदने लगती है तो जनाइन उस लेडी से एक डील कर लेती है कि हम आपके को प्रमोट करेंगे और बतले में आप 30% हमें दे देना अब क्योंकि जनाइन के पास रुपे हो चुके थे तो वो अपना रेंट भी चुका देती है फिर वो किन्यू के लिए लंच तियार करती है और नूडल्स को देखके किन्यू कहता है ऐसी नूडल्स तो हमारे हमारे भी नहीं खाते थे वागर आइन उसको समझाती है कि बहुत टेस्टी होते है तो में एक बार इनको खाके तो देखो और जब किन्यू उनको खाना शुरू करता है तो वो सारे ही खतम कर देता है उसको बहुत अच्छे लगते है लंच के बाद जनाइन उससे कहती है कि क्या प्लीज तुम मुझे अपना ओटोग्राफ दे सकते हो तो किन्यू अपना ओटोग्राफ देने लगता है और जनाइन कहती है कि इसमें अपना लाइफ मोटो भी लिख दो किन्यू बताता है कि उस मूवी के स्क्रिप्ट में यह लाइन मेरी थी नहीं मेरे एक फ्रेंड ने तो मैंने यह लाइन यूज कर लिए और यह काफी अच्छी रही जिसे सुनके जनाइन को बहुत जाता गुस्ता आ जाता है वह ओटोग्राफ चीन के अंदर चली जाती और बैटके रोरी होती है उसको अपने फादर की बात यादा आ रही थी उन्होंने जब किन्यू के ला पास भी लगाता है कि बहुत टाइम हो गया है बहार आ जाओ और मुझे कंप्यूटर चलाना सिखा दो पेपर पर इंस्ट्रॉक्शन पना देदी और उससे कहती है इन्हें देखते रहों समझते रहों खुदी चला लो में पास टाइम नहीं मैं सोने जा रही हूं तो उसको होई नहीं रहा था वो काफी ट्राइगर रहा था फिर इसको याद आता है कि कैसे ना इनने कहा था कि अगर कुछ समझ में ना है तो रूबोट की हेल्प ले लेना दूसरी साइट दिखाते हैं एक्टर ली लॉंग को ब्रदरू कहरे होते हैं कि चीयू का तो कुछ आजकल अतापता है नहीं अब इस कंपनी के लिए हमें इन्वेस्टमेंट भी चाहिए तो तुम्हें काम करो अगर तुम पैसे ले आते हो तो में एक्टर में तुम्हें ही बना दूँगा और चीयू का तो कुछ अतापता नहीं चल रहा है इतनी सारी पुलिस भी भी पहजी गई पता नहीं उसने किसको ऑफेंट किया था कि वह गायर भी हो गया टरली साइन कर देता है और वह कहता है कि यह सब मैं सर्फ चीयू के लिए कर रहा हूं अगर वह भी नहीं है तो मगर उसके लिए मैं यह मूवी खुदी फिनिश करूंगा फिर जैसे वह बाहर आता है उसको यहीं पर एपिसोड फिनिश हो जाता है अगर आपको यह पसंद आया हूँ तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शियर करें कॉमेंट्स करें और बाइबाइ चानल लेक्स वीडियो